Hello everyone, good morning India. आप सभी लोगों का स्वागत है आपके इस channel पे। तो आज का टॉपिक आप देख रहे होंगे और ये सभी के साथ बड़ा कॉमन प्रॉब्लम भी होगा कि stop overthinking, you are only creating problems that are not there. बहुत बार ऐसा होता है कि ये जो ओवर थॉट वाला जो चीज़ होता है ये प्रॉब्लम क्रिएट करता है, क्योंकि आ, हम बहुत ज़्यादा सोचते हैं और उसके बाद पता चलता है कि ये तो प्रॉब्लम थी नहीं। तो हमारा ओवर थॉट वाला, और मेरे को लगता है कि ये तो बड़ा कॉमन प्रॉब्लम है, 99% लोगों के साथ ओवर थॉट वाला प्रॉब्लम रहता होगा। 99%, 1% लोग लकी है कि उनके साथ ओवर थॉट वाला प्रोसेस नहीं रहता है। लोग बहुत सोचते हैं, मतलब आ, किसी के बोलने के तरीके में भी कुछ ना कुछ चीज़ें निकाल लेते हैं। जब आप ना किसी को डिसलाइक करना चालू करते हैं ना, तो उसकी हर बात में ना आपको नेगेटिविटी दिखती है। मतलब ऐसा लगता है कि आपके पास एक पावर आ गई जिसमें ना आप उसकी पूरी बात को स्कैन करके उसमें से नेगेटिव पॉइंट निकाल लिए। आपको लगता है कि वो आप ही को बोल रहा है। अरे तो मतलब किसी एक व्यक्ति की ज़िंदगी में सब कुछ आप ही थोड़ी होते हैं। तो जब हम किसी को बहुत ओवर थॉट प्रोसेस में जब जाते हैं तो नेगेटिविटी ना, नेगेटिविटी वाला पार्ट से ओवर थॉट बढ़ता है, नेगेटिविटी से। और ओवर थॉट पॉजिटिविटी पॉइंट भी जा सकता है, लेकिन over thought maximum time negativity side जाता है, क्योंकि हम हमेशा हमारे सोचने का नजरिया ना डिफरेंट होते जाता है। हमको लगता है वो हमको बोल रहा है, वो कुछ भी बोल रहा है, वो हमको लगता है हमको बोल रहा है। तो ओवर थॉट के कारण बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट होती है, जो कि प्रॉब्लम नहीं रहती। ओवर थॉट के कारण रिलेशनशिप ब्रेकअप वाला जो चीज़ है ओवर थॉट के कारण होता है। ओवर थॉट के कारण ही होता है ना रिलेशनशिप ब्रेकअप। तो आप ज़्यादा सोच लिए, आप ज़्यादा सोच लिए क्या मतलब इसके दो तीन फ्रेंड और हैं, आपके अगर कोई गर्लफ्रेंड है तो उसके अगर कोई दोस्त भी होंगे तो आपको लगा कि तो इतनी देर बात करी, बताओ कितने मिनट बात करी, बारह मिनट। तो बारह मिनट मतलब तुम बारह मिनट क्या बात करी, अब वो जस्टिफाई ना कर पाए बारह मिनट क्या बात की। तो ये ओवर थॉट वाली जो चीज़ें बड़ी टफ होती है, सेम फॉर बॉयज़, ठीक है। तो मेरे को लगता है कि हम लोग कई बार प्रॉब्लम क्रिएट करते रहते हैं, बड़ी नॉर्मल सी सिचुएशन को प्रॉब्लमेटिक बना देते हैं, और कई बार उसका रिजल्ट बड़ा बैड होता है, और उसके बाद जब आपको पता चलता है कि यार आप ज़बरदस्ती सोच रहे थे। कई बार ऐसा होगा कि आप, आप आपको ऐसा लगेगा कि कोई आपके लिए बुरा करना चाहता है, ऐसे लोग हैं बुरे, ऐसा नहीं है कि नहीं है, लेकिन लोग आप, कोई आपके लिए आपके साथ बुरा करना चाहता है, बुरा करना चाहता है, फिर आपको एक समय के बाद पता चला कि यार नहीं, ऐसा भी एग्जैक्टली नहीं था, ऐसा भी एग्जैक्टली नहीं था। तो ओवर थॉट वाला प्रोसेस जो है बड़ा इंपॉर्टेंट है। आ, ऐसा नहीं है कि मैं इससे बच पाता हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं इससे बच पाता हूँ, मेरे लिए भी इससे बच पाना बड़ा आसान नहीं होता। इसलिए बोला कि वन परसेंट लकी लोग होंगे जो ओवर थॉट से, आ, से बच पाते होंगे, रियली वो लोग लकी लोग होंगे। मैं भी ओवर थॉट प्रोसेस में रहता हूँ क्योंकि मैं मैनेजमेंट संभालता हूँ, तो फिर भी ट्राई करता हूँ कि उसको मिनिमम कर सकूँ, अपने पे फोकस कर सकूँ, क्योंकि जब आप अपने पे फोकस छोड़ के जब दूसरे पे फोकस करते हैं तो ओवर थॉट वाले प्रोसेस में आता है वो क्या कर रहा है। फिर व्यक्ति सोचते रहता है कि फ्रेंड सर्कल में भी व्यक्ति सोचते रहता है कि अगर दो लोग पार्टी कर लिए उसको नहीं बुलाए, अरे कोई रीजन वाइज होगा तो व्यक्ति सोचता है कि अच्छा मेरे को लाइक नहीं करते, मेरे बारे में कुछ बात कर रहे होंगे। कई बार व्यक्ति सोचता है कि अच्छा वहाँ पे उसको पता चल गया किसी को कि अच्छा वो दो लोग घूम रहे थे साथ में, तो पता चला अच्छा इसका मतलब मेरे को इन्वॉल्व नहीं किया, मेरे को कोई बात नहीं पता। तो हम लोग ओवर थॉट, क्योंकि जिंदगी में इतनी सारी चीज़ें होती रहेगी, रूटीन लाइफ है ना, रूटीन लाइफ है, किसी क्वेश्चन का आंसर कोई नहीं बताता तो हमको लगता है कि अच्छा वो हमारे साथ चाहता है गलत करना, कोई हमको डाउट नहीं बताता तो हमको लगता है वो हमारे साथ करना चाहता है गलत, कोई हमको ये नहीं बताया कि वो एग्जाम की प्रिपरेशन अच्छे से कर रहा है, उसका एक दिन एग्जाम में हो गया तो हमको लगता है कि यार ये तो बड़ा गलत व्यक्ति है, ये तो हमको बताता नहीं था और बैठ के पढ़ लेता था। तो हम ओवरऑल ना बहुत ज़्यादा सोच लेते, नीड नहीं है, नीड नहीं है। मैं भी ट्राई करता हूँ इसको मिनिमम कर सकूँ, ऐसा नहीं कि मेरा जीरो है और थॉट तो मेरा होगा, लेकिन मैं इसको चाहता हूँ कि मिनिमम कर सकूँ और मिनिमम करना चाहिए। ये हम सब लोगों का प्रॉब्लम है, ये हम सब लोगों का प्रॉब्लम है बोला। कभी कभी बहुत छोटी सी चीज़ बड़ी हो जाती है। मेरे को थोड़ा स्मार्ट बनना रहता है बोला, क्योंकि मैं मैनेजमेंट संभालता हूँ तो मेरे को बहुत केयर करना रहता है, क्योंकि बहुत सारे लोग होते हैं जो अलग अलग टाइप के लोग होते हैं जिनको अलग टाइप से हैंडल करना पड़ता है, वैरायटी ऑफ लोग इस दुनिया में। लेकिन आप स्टूडेंट हो तो आपको ओवर थॉट की ज़रूरत नहीं है, आप, आपका कोई क्या ही कर लेगा और आपको कोई क्या ही परेशान कर लेगा। तो एक स्टूडेंट लाइफ में ओवर थॉट तो नहीं होना चाहिए। वैसे तो इन जनरल किसी के भी लाइफ नहीं होना चाहिए, कोई प्रोफेशनल पर्सन हो तो भी ओवर थॉट नहीं होना चाहिए। एक्चुअली ओवर थॉट का रिजल्ट बड़ा गुड नहीं आता है, ओवर थॉट का रिजल्ट मैक्सिमम टाइम गुड नहीं आता है। दस परसेंट टाइम अगर उसका रिजल्ट आ भी गया कि आप पहले से सोच लिए थे कि ये व्यक्ति गड़बड़ करने वाला है और आपको पहले ही आइडिया था तो it's okay, लेकिन मैक्सिमम टाइम आप बड़े से नॉर्मल से व्यक्ति के ऊपर भी सोच लेते हो कि गलत है। और स्पेशली ना ओवर थॉट वाला प्रोसेस ना फैमिली वाले पार्ट में ना बहुत ज़्यादा होता है। फैमिली वाले पार्ट में कि मतलब होता है ना फैमिली वाले पार्ट में कि आप ज़्यादा सोच लिए, क्योंकि हमारी एक्सपेक्टेशन जिनसे ज़्यादा रहती है ना वहाँ पे ओवर थॉट होता है, क्यों आजकल ये चेंज हो गया है, क्यों मतलब फैमिली में ऐसा होता है ना कि मतलब लोग चेंज हो गए क्या, पहले तो ऐसा तो नहीं था, आजकल ये आजकल ये ज़्यादा अमीर हो गया है, तो ये बिग सक्सेसफुल हो गया है, या दुनिया में भी ऐसे बहुत सारे लोग हैं कि पहले तो बड़े अच्छे से हमारे साथ एक एक घंटा बैठता था, तो नहीं यार व्यक्ति बिजी होता है। तो मेरे लिए भी बहुत सारे लोग ओवर थॉट रखते होंगे, मेरे को ऐसा लगता है कि सोचते होंगे कि ये ये सक्सेसफुल होते जा रहा है तो इसके पास टाइम नहीं है, लेकिन लिटरली टाइम नहीं है मेरे पास, इसलिए सक्सेसफुल का कोई लेना देना नहीं, टाइम नहीं है मेरे पास, तो ऐसा होता है। Uh, मैं मैं मेरे पास ओवर थॉट के लिए मेरा मेरा एक एडवांटेज क्या है कि मैं से कई लोग बोलते हैं कि आप इसलिए ओवर थॉट से बच जाते हो क्योंकि आपके पास इतना ज़्यादा काम है कि आप किसी पे फोकस ही नहीं कर पाते हो कि वो क्या कर रहा होगा। हाँ, मेरे पास इतना काम है, मेरे पास इतने ज़िंदगी के ड्रीम है कि मैं उस पर फोकस नहीं कर करता हूँ। और मेरे को लगता है कि नॉर्मल लोग ये सब करते रहते हैं, गॉसिप, ओवर थॉट, किसी को किसी के बारे में कुछ बोलना, कुछ कुछ करना, वो सब लोग बहुत बिग सक्सेसफुल नहीं हो पाते। तो मेरे को लगता है कि जो लोग अपना काम बड़े अच्छे से करते हैं उनके चांसेस हमेशा बढ़ते जाते हैं। तो आप ओवर थॉट ओवर थॉट से बचो, ये बिल्कुल गुड नहीं है बोला। फिर ये प्रॉब्लम क्रिएट करता है ना, और यही से डिप्रेशन आना चालू करता है। ये ओवर थॉट ना फर्स्ट स्टेप है डिप्रेशन का, ओवर थॉट फर्स्ट स्टेप है, ये बात मेरे को पता है। इसके बाद भी मैं एक परसेंट तो ओवर थॉट रहता है मेरा, लेकिन मेरा बहुत ज़्यादा रहता है क्योंकि मैं बिजी हूँ। तो ओवर थॉट जो है वो फर्स्ट स्टेप है डिप्रेशन का। फिर ये ओवर थॉट जब बिग फॉर्म में होगा तो डिप्रेशन का फॉर्म देना चालू करेगा। तो क्या आप डिप्रेस होना चाहते हो? नहीं ना, आप डिप्रेस होना नहीं चाहते हो। सबको सबको जीने दो यार, आराम से सबको जीने दो। कोई रैंक लाता है लाने दो, कोई फेलियर होता है लाने दो, किसी को देख के दुखी मत हो, किसी को देख के हैप्पी मत हो।
समझ रहे ना? किसी के बारे में बहुत नेगेटिव सोचने की जरूरत नहीं है, किसी के बारे में नेगेटिव सोचने की जरूरत नहीं। वो आपका आंसर नहीं बताया, इट्स ओके, वो आपकी हेल्प नहीं किया, इट्स ओके। आप लोगों का, लोगों को जज करना सीखो, ऑब्जर्वेशन के थ्रू जज करना सीखो कि लोग कब किस समय कैसे बिहेव करते हैं, तो अच्छी बात है, एक्सपीरियंस मैटर करेगा जिंदगी में। और क्या, क्यों ओवर थॉट के कारण परेशान, फिर ओवर थॉट के कारण फिर समझ नहीं आता है। हम लोग के केस में ओवर थॉट वाला प्रोसेस एक, एक कॉम्पिटिटिव वर्ल्ड में थोड़ा ओवर थॉट वाला प्रोसेस होता है, बिजनेस वाले पार्ट में ओवर थॉट होता है, क्योंकि हमको केयर करना पड़ता है कॉम्पिटिटर का, इसलिए होता है। एक स्टूडेंट लाइफ में नीड नहीं है। तो मैं भी ट्राई करता हूँ डे बाय डे। मैं बोला ना कि मैं, मैं कोई बेस्ट नहीं हूँ, मैं बेस्ट नहीं हूँ, मैं टूवर्ड्स वेरी गुड के साइड में, गुड और वेरी गुड के साइड में होऊंगा। टूवर्ड्स वेरी गुड मेरे को बनना है, बेस्ट बनना इज वेरी टफ, मतलब ऑन पेपर बेस्ट बनना आसान है, रियल लाइफ में बेस्ट बनने के लिए बहुत कंप्रोमाइज़ और uh, मेरे को लगता है कि बहुत, क्योंकि मैं तो, मैं तो जानता हूँ लोगों को, अपने आप को, आसान नहीं है, सच में आसान नहीं है। हाँ, मतलब लोगों को शो किया जा सकता है कि मैं बेस्ट हूँ, लोग अपने नज़रिए से देखेंगे तो मैं बेस्ट हूँ, जैसे लोग मेरे को मानते हैं कि मैं बेस्ट हूँ, तो ये लोगों का नज़रिया है। लोगों को एक सेलिब्रिटी अपने आप को बड़े अच्छे से रिप्रेजेंट करता है कि आई एम द बेस्ट. एक बहुत अच्छा स्पोर्ट्समैन हमेशा शो करता है कि आई एम द बेस्ट, क्योंकि वो एक, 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 एक सोसाइटी का सिंबल है, एक, एक बहुत इंपॉर्टेंट है सोसाइटी के लिए, उसका हर, हर बिहेवियर, उसका हर एक रिएक्शन, तो उसको अपने नेगेटिव पॉइंट्स को बचाना भी होता है, क्योंकि वो, वो एक रिप्रेजेंटेटिव एक सोसाइटी का, तो इसलिए हमको लगता है कि वो आइडियल पर्सन है। लेकिन उनकी प्रॉब्लम ये है कि उनको बचाना भी है ना, उनको बचाना भी है अपने आप को। अगर वो एक, एक एकदम सेलिब्रिटी है और उस वो मतलब ऐसा नहीं कर सकता है कि वो ड्रिंक करके रास्ते में गाड़ी चला के किसी को, किसी को ठोक दिया, ऐसा वो नहीं कर सकता क्योंकि उसको अलाउ नहीं है। तो, तो कई बार हमारे लिए जज करना बड़ा आसान नहीं होता, एक नॉर्मल व्यक्ति कर सकता है क्योंकि वो रिप्रेजेंटेटिव नहीं है, तो नॉर्मल व्यक्ति कुछ भी कर सकता है, समझ रहे ना, कार में खड़े होकर चिल्ला सकता है एकदम जम जम के। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन फिर भी सब लोगों को इम्प्रूवमेंट का ट्राई करना चाहिए। और मैं बड़ा अच्छा सीख रहा हूँ आपसे, और मैं ऐसे बात करते करते ना मेरे को पता ही नहीं चल रहा धीरे धीरे कि मेरे थॉट में ना बड़ी पॉजिटिविटी और ज़्यादा आ रही, वैसे तो थी पहले से, लेकिन तो भी कुछ कुछ परसेंटेज इंप्रूव हो रहा है, क्योंकि मेरे को पता ही नहीं चल रहा है, क्योंकि मैं आपसे बात करते जा रहा हूँ, डेली बात करता हूँ, डेली कुछ ना कुछ पॉइंट्स पे बात करता हूँ। तो मैं अगर बात कर रहा हूँ तो स्क्रिप्ट तो है नहीं, अगर मैं स्क्रिप्ट अगर पढ़ के बोलता तो फिर ये स्क्रिप्ट खत्म होती और मेरी बात खत्म हो जाती, लेकिन ये तो मैं अपने से बात कर रहा हूँ जो मेरे को लगता है, तो मेरे में भी पॉजिटिविटी आ रही है। ऐसा नहीं कि एकदम से एकदम मैं पॉजिटिविटी का भंडार हो गया, ऐसा नहीं है, लेकिन मेरे में भी डे बाय डे जो जो पॉइंट्स है उसको और इम्प्रूव करना है और पॉजिटिविटी वाले पॉइंट्स को जमा करना है, ठीक है। तो I am also doing good. तो Thank you very much आप सभी लोगों को thank you कि आपके कारण ना मैं भी गुड लर्न कर रहा हूँ, आपके कमेंट्स पढ़ता हूँ, आपको देखता हूँ, आपकी बातों को सुनता हूँ कि आप ज़िंदगी में अच्छा करें, तो मैं, मैं भी ठीक जा रहा हूँ, मैं भी सही जा रहा हूँ। मैं अपने आप को भी गुड करूँगा आने वाले समय में और बेटर बनाऊँगा, टूवर्ड्स वेरी गुड तो मैं पहुँच ही जाऊँगा। मैं ट्राई करूँगा कि एक सोसाइटी को अगर मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ तो मैं मिस्टेक्स मिनिमम करूँ। मेरे को बड़ा ये, ये, ये स्टेटमेंट बड़ा टफ लगता है, ये स्टेटमेंट बड़ा टफ लगता है क्योंकि इसमें बहुत कंप्रोमाइज़ है, आपकी फीलिंग को कंट्रोल करना है, आपको क्या पसंद है क्या पसंद नहीं है इसको भी कंट्रोल करना है, क्योंकि जब आप लोगों को रिप्रेजेंट करते हो तो ये मैटर नहीं करता कि क्या आपको पसंद है, मैटर ये करता है कि लोग क्या देखना चाहते हैं। तो बड़ा आसान नहीं होता जब आप रिप्रेजेंटेटिव बनते हैं। जब नॉर्मल लोग रहते हैं तो फिर तो आपको जो पसंद है करो, कोई रोकने वाला नहीं है ना, तो ठीक है। ओवर थॉट एक बिग प्रॉब्लम है पूरे लोगों की, पूरी दुनिया की बिग प्रॉब्लम है, इसको मिनिमम करना चाहिए, इसको जीरो तो नहीं किया जा सकता है। और एज के साथ ही बढ़ते जाता है। ओवर थॉट अगर आप देखोगे तो मम्मी पापा लोगों में बहुत होता है, वो लोग बहुत ज़्यादा सोचते रहते हैं करके, है ना। आप मैरिज वेरिज करो फिर आपको पता चलेगा कि ओवर थॉट प्रोसेस ना मम्मी पापा लोगों में बहुत होता है, तो <laughs> वो लोग ज़्यादा सोच लेते हैं और एक्सपेक्टेशन के कारण भी ओवर थॉट बढ़ता है, लेकिन ओवर थॉट को मिनिमम करना चाहिए। तो एज के साथ बढ़ते जाता है, तो ट्राई करो कि जितना कंट्रोल कर सको तो कंट्रोल करो, ठीक है। Okay, thank you, love you all.